माउंट एवरेश्ट जो दुनिया का सबसे उचा परवत है दूर से देखने पर ये परवत आपको बहुत ही सुन्दर लगेगा पर यकीन मानिये ये खुबसूरती के पीछे एक और डरावना और खतरनाक सच है माउंट एवरेश्ट का सिखर जो 8842 मीटर के उपर है वहां तक पहुँचने की बहुत से लोगों ने कोशिस की पर इसी कोशिस में बहुत से लोगों ने अपनी जाने गवाई है माउंट एवरेश्ट के उपर ऐसी हजारों लास से आज भी दफन है इतना खतरनाक है दुनिया का सबसे उचा परवत माउंट एवरेश्ट तो मैं हूँ उर्विस ओजा और अगर आप एड़ेंचर के सौकिन है तो दिल धाम कर बैठिये क्योंकि ओजा युनिवर्स आज आप के लिए लेकर आया है एक ऐसा ही साहास की कहानी जिसने इतिहास के पन्डों पे अपना नाम दर्स कर दिया दुनिया के सबसे उचे सिखर पाउंट एवरेश्ट को सर करने की होड़ तो सन 1922 से ही सुरू हो चुकी थी पर उसकी चोटी तक पहुँचना मानो लगभग नामुम्किन सा था और ये काम इतना आसान भी नहीं था वहां तक पहुँचने के लिए बहुत से खत्रों से और हालाच से गुजरना होता था 8842 मिटर यानी 29,028 फिट के इस रास्ते पर कदम कदम पर मौत है कई लोगों ने इस प्रयास में अपनी जाने गवाई है पर दुनिया में ऐसे बहुत ही कम सांसिक होते है जो नामुम्किन को भी मुम्किन कर जाते है ऐसा ही एक नाम है सेर्पा टैंसिंग सेर्पा टैंसिंग जिनका जन्म 29 मई 1914 को नेपाल के सोलुकुम्बु डिस्टिक में हुआ था सन 1952 में नेपाल के सेर्पा टैंसिंग के दिमाग में माउंट एवरेश को सर करने का जुरून सवार हो गया तब उन्होंने स्वीच सर लैंड के रैमन्ड लैंबर्ड के साथ मिलकर माउंट एवरेश को सर करने का प्रयास किया जो सन 1950 में किये गए अंग्रेजो और यूएस के परवतारोहियों के बाद की सीरियस क्लाइबिंग थी उन्होंने माउंट एवरेश को सर करने की सुरुवाद तक सिन की तरप से की और बो लोग 8600 मीटर की उन्चाई तक पहुंच गए यानि की माउंट एवरेश के सिखर से सिर्फ 250 मीटर दूर पर बेहस ज्यादा थंडी माइनस 60 डिगरी टेंपरेचर ओक्सिजन की खपत और बहुत बहुत ज्यादा खराब मौसम की बज़स से उनको वापस लोटना पड़ा मन्जिल के इतने करिब पहुच कर भी उनको खाली हाट लोटना पड़ा पर उन्होंने हर नहीं मानी उनका होसला इतना बुलन था कि अगले साल यानी 1922 में उन्होंने फिर से साथ अंग्रेज और दो न्युजलेल के परवता रोहियों के साथ एवरेश के इस एडवेंचर पर फिर से निकल पड़े दिन था 9 एप्रिल 1922 तैंसेंग और एडमन हेंडरी की टिम ने चड़ाई सूर कर दी माइनस 45 डिग्री टेंप्रेचर बरफिले रास्ते कभी भी तूट पढ़ने वाली चटाने और बरफिली खायों के बीच से एक के बाद एक मुश्किलों का सामने करटी हुए एक के बाद एक केम्प बना कर वो लोग अपनी मंजिल के करीब पहुंचते गए सतर से लगबग 20,000 फिट की उचाई पर पहुंचते के बाद एक छोटी स्दरार को पार करने के लिए हैंडरी ने कदम बढ़ाए पर वो फिसल गए और वो हमेस्था के लिए खाय में दफन होने वाले थे किस समय रहते टैंसिंग ने रसी फेक कर उनको बचा लिया अगर उस वक्त टैंसिंग ने रसी न फेकी होती तो माउंट एवरेस में दफन होने वाले लोगों में एक और नाम हैंडरी का भी जूर जाता पर उनके पहले चार्ज इवान की नो सब्भ्यों की एक और टीम थी जो तैंसिंग के पहले माउंट एवरेस की चोटी पर चड़ने वाली थी अगर किसी कारण वोलोग चड़ाय में निस्फल हो जाए या फिर चड़कर वापस लोट जाए उसके बाद टैंसिंग की टीम को आगे बढ़ना था टैंसिंग की टीम ने लगबग 22,000 फिर के उच्चाई को सरकल लिया था जो माउंट एवरेस की चोटी से ठीक पहले आने वाली आखरी जोर थी जो सबसे ज़्यादा खतरना कमाने जाती है जहां पर पहुंचते पहुंचते कहीं लोगों ने अपनी जाने गवाई है अब दिन था 26 में 1952 उस दिन इवांस की टीम माउंट एवरेस की चोटी से सिर्फ 300 फिर की दूरी पर थे लेकिन इवांस और उनके साथ ही बहुत ठक चुके थे उनके पैरों ने अब जबाब ये दिया था उनमें अब एक भी कदम बढ़ाने की ताकत नहीं बची थी और वो चोटी से सिर्फ 300 फिर की दूरी से वापस लोट गए यहां पर इतिहास किसी और के ना भी लिखा जाने वाला था अब इवांस की टीम वापस लोट गई और अब बारी थी टैंसिंग और हैलरी के टीम की सुबह टैंसिंग और उसकी टीम ने अपने मंदिल की तरफ कदम बढ़ाए तापमान था माइनस 22 डिकरी परिस्तिती कठीन थी फिर भी इस ताशिकों ने हिम्मत नहीं हारी और वो आगे बढ़ते रहे वो कुद्रत और अपने तन की कठीनाईयों को परास्त करके एक के बाद एक अपना कडम बढ़ाते गए और सुबा के 9 बजे वो लोग दक्सिन सिखर तक पहुँच गए धीरे धीरे उनका ऑक्सिजन खतम हो रहा था अब उनके पास उतना ऑक्सिजन नहीं था कि वो इस पूरे अभ्यान को ठिक से खतम कर सके तैंसिंग और उसके साथ्यों की कती धीमी हो रही थी और कुछ यही हाल हेलरी का भी था उनके पाउं धीरे धीरे भारी हो रहे थे हेलरी और तैंसिंग ने बैटकर कुछ देर आराम किया और उसकिजन की नली को साफ किया क्योंकि उनको सांस लेने में तकलिफ हो रही थी आराम करने के बाद वो फिर से निकल पड़े वो एक की बाद एक कठिनाईयों को मात दे रहे और अपने कदम एवरेस की चोटी की तरब बढ़ाते रहे और आखिर में 29 मैं 1953 के दिन 11 बचकर 30 मिनिट पर सिर्पा तैंसिंग और हैरी का नाम इतिहास में दर्ज हो गया वो लोग दुनिया के सबसे उचे परवत मांट एवरेस्ट जिसकी उचाई 8,842 मीटर की उचाई पर पहुँचने वाले पहले इंसान बन गए तब उनकी खुशी का कौन ठीकाना नहीं रहा और ये उस वक्त की सची तस्वीर है तो आज के लिए इतना ही दोस्तो अगर आपको हमारा आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लिस हमारे वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल बिल्कुल मत भूलिये यार और हमारे इस वीडियो को जदा ज़दा सेर करना मत भूलिये और यार सब्सक्राइब तो ज़रूर करिये वो फ्री ही है यार क्या चाता है वो फ्री है तो प्लीज यार हमरे चनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए तो में तहे अगले एक सबरदस्त वीडियो के साथ तब तक के लिए बूट बाई